नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे भारत विश्व आर्थिकी 2020-21। ये है पार्ट टू। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा हो तो जल्दी से देख लीजिए, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे और ये पार्ट टू है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन वाला वीडियो। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल Easy Naukri चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, उसके साथ साथ बेल आइकॉन भी क्लिक करिए जिससे कि हमारी रेगुलर नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर इस वीडियो की pdf चाहिए तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे रखा होगा Telegram का, उसे ज्वाइन करके आप वहां से pdf डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं आर्थिकी 2020। बजट 2020-21 में आय प्राप्ति के सबसे बड़े स्रोत कौन से थे भारत सरकार के? तो वो थे उधार और अन्य देयताएं, इसमें करीब 20% था। ठीक है, सबसे ज़्यादा ये आय प्राप्ति का सबसे बड़ा स्रोत था और इसके बाद आता है निगम कर जो कि 18% था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बजट 2020-21 में व्यय के सबसे बड़ा घटक कौन सा था? तो व्यय का जो सबसे बड़ा घटक था करों और शुल्कों में राज्य का हिस्सा, तो वो कितना परसेंट था? 20%। और ब्याज अदायगी 18%। भारत करीब बहुत संस्थाओं से लोन लेता, उसकी ब्याज इंटरेस्ट भी देनी पड़ती है, तो वो करीब दूसरे नंबर पर था, सबसे बड़ा घटक 18%। और कर और शुल्कों में राज्य में जो हिस्सा बांटा जाता है व्यय के रूप में वो 20% था, यानी कि ये सबसे बड़ा स्रोत था भारत सरकार का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बजट 2020-21 में सबसे अधिक व्यय किस योजना पर किया गया है? वीआईपी क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा ये। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, जिस पर 75,000 करोड़ रुपए इस पर लगा हुआ है, यानी कि सबसे बड़ी योजना है जिस पर भारत सरकार की सबसे बड़ी योजना यही है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, और इसमें करीब 75,000 करोड़ रुपए व्यय किया गया है, सबसे बड़ी व्यय वाली योजना है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, रेलवे लाइन के विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा गया तो वो रखा गया 2025 तक, याद रख-, रखिएगा। टारगेट ईयर जरूर पूछे जाएंगे एग्जाम में। टारगेट ईयर विद्युतीकरण, रेलवे लाइन के विद्युतीकरण का लक्ष्य 2025 और इसमें 27,000 किलोमीटर तक की रेलवे लाइनों का विद्युतीकरण किया जाएगा कंप्लीट। और दोस्तों एक और क्वेश्चन बनता है, green railway, green railway Bharat कब तक अर्जित कर लेगा? भारतीय रेलवे ग्रीन रेलवे यानी कि तो वो करेगा 2030 तक, याद रखेगा। ग्रीन रेलवे की मैं बात करूं तो 2030 तक करेगा, ठीक है। विद्युतीकरण की बात करूं तो 2025 तक टारगेट अचीव कर लेगा। अगला देख लेते हैं, भारत सबसे ज़्यादा किस देश से आयात करता है? दोस्तों ओवरऑल कंडीशन में हम देखें ओवरऑल, तो ओवरऑल भारत चीन से सबसे आयात करता है सबसे ज़्यादा, करीब 14.5% करता है सबसे ज़्यादा आयात चीन से। अगला देख लेते हैं फ्रेंड, 2020 तक विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं कौन सी हैं? आपको पता ही है भारत जो है पांचवी अर्थव्यवस्था हो गया, और इसमें अमेरिका, चीन, जापान, जर्मनी, भारत, इसमें क्रम से भी पूछा जा सकता है कि सबसे नंबर वन जीडीपी की कौन सी अर्थव्यवस्था, तो वो है अमेरिका, उसके बाद आती है चीन, फिर जापान, फिर जर्मनी और पांचवें नंबर पर भारत आ गया, याद रखिएगा।
अगला देख लेते हैं बजट 2020-21 में व्यय के सबसे बड़े घटक कौन से हैं। व्यय के मैंने बता चुका हूँ इस क्वेश्चन को, व्यय जो होता है सबसे ज़्यादा व्यय करने वाला, तो करों और शुल्कों में राज्य का हिस्सा, यानी कि राज्यों को जो शुल्कों और करों के रूप में पैसा जाता है वो करीब 20% भारत सरकार व्यय करती है इसमें। और इसके बाद आता है ब्याज अदायगी। भारत जितने संस्थाओं से लोन लेता है साल भर में या 5 साल में, या उसकी जो ब्याज होती है, इंटरेस्ट होता है, वो भारत सरकार को देना पड़ता है, तो वो दूसरा सबसे बड़ा घटक है भारत सरकार का। अगला देख लेते हैं I F S R 2019, Indian state forest report 2019 में कुल वनावरण कितना है। तो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार मैं बता दूं फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये जानना है कि जो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट है प्रत्येक 2 वर्ष के अंतराल पे आती है, यानी कि 2019 में लेटेस्ट है, अगली बार आएगी 2021 में, याद रखेगा। और इसमें देश में कुल वनावरण कितना है तो सेवन वन टू इकहत्तर पॉइंट टू टू मिलियन हेक्टेयर है, याद रखेगा। डाटा याद रखेगा, पूछा जाता है। और अगर परसेंटेज में बात करूँ तो इक्कीस पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट कुल वनावरण है भारत का। अगला देख लेते हैं state state Indian state forest report 2019 के अनुसार कुल वृक्षावरण कितना है। तो वृक्षावरण है 9.50 मिलियन हेक्टेयर। परसेंटेज में बात करूं तो 2.89 परसेंटेज है, ये याद रखेगा। अगर मैं ये पूछूं कि I S F R 2019 कुल वनावरण और कुल वृक्षावरण दोनों को मिला के कितना है, तो वो है 80.73 मिलियन हेक्टेयर, यानी कि अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं वृक्षावरण और वनावरण को, तो ये हो जाएगा 24.56%, ये याद रखेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मनी ऐप किसने लॉन्च किया है? मनी ऐप बेसिकली आरबीआई ने लॉन्च किया है और मनी ऐप की जो फुल फॉर्म होती है मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, याद रखेगा। और मनी ऐप बेसिकली जो दृष्टि दृष्टि बाधित लोग जो होते हैं उनके लिए निकाला है, जो नोट नहीं देख पाते या उनका कम विज़न होता है, जैसे दृष्टिबाधित लोगों का कम विज़न होता है और वो नोट नहीं पहचान पाते कि 500 का या 2000 का या 100 रुपये का 50 रुपये का, तो उनके लिए मनी ऐप निकाला गया आरबीआई ने। अगला देखते हैं Indian railway institute of financial management IRIFM की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में की जाएगी। अगर ऑप्शन के रूप में आपको हैदराबाद न मिले तो सिकंदराबाद जरूर मिलेगा, क्योंकि सिकंदराबाद में भी इसका ऑफिस है, तो याद रखिएगा हैदराबाद गारंटी ऑप्शन में आपको मिलेगा, हैदराबाद याद रखेगा। प्रोजेक्ट जीरो अभियान किसने चलाया है? तो अभी जो प्रोजेक्ट जीरो अभियान चलाया है वो अमेजन के द्वारा चलाया गया। अमेजन ने बेसिकली नकली सामान की बिक्री हेतु ये अभियान लॉन्च किया है, प्रोजेक्ट जीरो, याद रखेगा। अगला देख लेते हैं most valuable Indian brand ranking. तो अभी एक ब्रांड रैंकिंग आई थी मोस्ट वैल्यूएबल 2020 इंडियन ब्रांड की, तो उसमें शीर्ष पर कौन बना हुआ है? HDFC bank बना हुआ है। ये लगातार 6 वर्षों से शीर्ष पर बना हुआ है मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यूएन 2020 के अनुसार विश्व की जनसंख्या कितनी है? यूएनपीएफ की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, और ये हर वर्ष यानी कि हर 2-3 वर्ष के बाद विश्व की जनसंख्या ज्ञात करता है। तो इस बार विश्व की जनसंख्या 7795, याद रखिएगा, ये आपको आंकड़े याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, AIB Asian infrastructure से स्थानीय मुद्रा में वित्त पोषण का पहला ऋण प्राप्त करता देश कौन सा है? तो वो है भारत, याद रखिएगा। ये पहला भारत देश बना है जो वित्त पोषण वाला पहला देश बना है जिसने अपनी स्थानीय मुद्रा में AIIB से ऋण प्राप्त किया है। 2020 का तक भारत का कुल खाद्यान्न कितना था? तो याद रखिएगा, पूछा था कुल खाद्यान्न दो सौ पचानवे पॉइंट सिक्स सेवन मिलियन ton रहा भारत का खुद खाद्यान्न। अगला देख लेते हैं 2020 तक मिनी रतन, महारतन, नवरत्न कंपनियां कितनी हैं? तो मिनी रतन की मैं बात करूं तो तिहत्तर मिनी रतन कंपनियां और महारतन की बात करूं तो दस हैं और नवरत्न की बात करूं तो चौदह हैं नवरत्न कंपनी, याद रखिएगा डाटा। 2020 तक रेलवे कितने जोन है अभी? 2020 तक रेलवे जोन अभी कितने बने हुए हैं? तो दोस्तों एक सत्रह थे पहले, अब अठारह हो गए हैं, याद रखिएगा। अठारह में कौन सा बना था? तो साउथ कोस्ट रेलवे या दक्षिण तटीय रेलवे बना था, जिसका हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत बिजली उत्पादन 2020। तो बिजली उत्पादन क्रम भी पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा बिजली किससे पैदा की जाती है? तो बेसिकली जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, तापीय होते हैं, उनसे बासठ पॉइंट टू परसेंट की जाती है। इसके बाद पन बिजली आ जाती है बारह पॉइंट तीन परसेंट। इसके बाद अच्छे ऊर्जा आ जाती है यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी आ जाती है तेईस पॉइंट सेवन परसेंट। फिर आती है न्यूक्लियर एनर्जी one point eight percent. Basically आपको याद रखना, तापीय के बाद आता है अच्छा ऊर्जा, फिर आती है पनबिजली, फिर आती है न्यूक्लियर ऊर्जा। ये क्रम आपको याद रखना है। अगर ओवरऑल बिजली के उत्पादन में बात करूँ राज्य के हिसाब से, तो राज्य में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र करता है बिजली का उत्पादन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, भारत में मरात मृत्यु दर एमएमआर कितनी है? तो ये 2016 से 18 में अभी तक यही ज्ञात हो चुकी है। तो भारत में अभी जो एमएमआर है वो 113 है, याद रखिएगा। 2020 तक एरी रेशम उत्पादक राज्य कौन सा है? तो असम ए बोडोलैंड। बोडोलैंड जो है असम का ही प्रांत है और इसी में ही सबसे ज़्यादा असम जो है, बेसिकली आपको याद रखना है, असम जो है एरी रेशम सबसे ज़्यादा उत्पादक करता है, तो करीब सैंतालीस सौ चौंसठ मीट्रिक टन ये पैदा करता है। अगला बात करें मूंगा रेशम, तो फ्रेंड इरी रेशम के साथ मूंगा रेशम में भी उत्पादन में नंबर वन राज्य है असम ए बोडोलैंड, ठीक है। बोडोलैंड असम का ही प्रांत है और एक सौ तिरानवे मीट्रिक टन के साथ ये भारतवर्ष में सबसे ज़्यादा उत्पादन वाला राज्य है मूंगा रेशम के लिए, याद रखेगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 2020 तक टसर रेशम उत्पादक राज्य कौन सा है? तो टसर रेशम करता है झारखंड सबसे ज़्यादा और ये तेईस सौ बहत्तर मीट्रिक टन के साथ भारत में नंबर वन राज्य है टसर रेशम के उत्पादन में। अगला देख लेते हैं शहतूत रेशम उत्पादन राज्य में, तो कर्नाटक जो है शहतूत रेशम का मलबरी रेशम, मलबरी शहतूत को कहते हैं और उसमें कर्नाटक सर्वाधिक उत्पादन करता राज्य, याद रखें, ग्यारह हज़ार पाँच सौ बानवे मीट्रिक टन के साथ। अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स, भारत में लॉ विश्वविद्यालय, लॉ यूनिवर्सिटी कहाँ बनेगी? तो दोस्तों लॉ यूनिवर्सिटी बनेगी प्रयागराज में, ठीक है। प्रयागराज को इलाहाबाद भी कहते हैं और ये उत्तर प्रदेश का एक जिला है और यहीं पे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भी स्थित है, भारत वर्ष की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी, और यहीं लॉ यूनिवर्सिटी बनाने का प्रावधान किया गया भारत में, याद रखेगा। अगला बात करें जुलाई 2020 तक बेरोजगारी दर कितनी थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जुलाई 2020 तक बात करें तो 7.43% भारत में बेरोजगारी दर थी। सर्वाधिक बेरोजगारी दर राज्य वाला बात करूं तो कहाँ थी? तो वो थी हरियाणा राज्य में, करीब 33.5% सर्वाधिक बेरोजगारी दर पाई गई थी हरियाणा में 33.5 परसेंट की दर से, याद रखिएगा। अगला बात करें 2020 में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन करता है, तो बेसिकली जो सर्वाधिक सौर ऊर्जा का जो उत्पादन करता है वो कर्नाटक राज्य करता है और कर्नाटक राज्य में ही बहत्तर सौ सतहत्तर मेगावाट क्षमता इसी में है, सबसे ज़्यादा कर्नाटक राज्य के पास ही और सबसे ज़्यादा उत्पादन भी यही करता है। कोयले की मैं बात करूं 2020 तक कोयला का सर्वाधिक उत्पादन वाला राज्य कौन सा है, तो दोस्तों याद रखिएगा झारखंड में जो है ना वो संचित भंडार है, अभी सबसे ज़्यादा कोयला है झारखंड में, लेकिन जो उत्पादन करने वाला राज्य है वो उड़ीसा है। उड़ीसा अभी टॉप पर चल रहा है कोयला के उत्पादन में, याद रखिएगा, ये पूछा जाएगा और आप झारखंड मत करके आना क्योंकि वो कुल भंडार में नंबर वन है और जो उड़ीसा जो है ना कोयले के उत्पादन में नंबर में, ये जरूर याद रखना। तो दोस्तों ये थी कुछ महत्वपूर्ण वीडियो भारतीय विश्व आर्थिकी 2020-21 की, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इससे पहले भी मैंने आर्थिकी लाया था 2020-21 पार्ट वन, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और आर्थिकी थ्री भी आएगी जिसमें और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आएंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को। और अगर इस वीडियो की pdf चाहिए तो हमारे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा, वहाँ से Telegram लिंक ज्वाइन कर सकते हैं और ये भी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।